याद न जाए बीते दिनों की, याद न जाए बीते दिनों की, जाके।
नमस्कार, मैं Vinod Viplav great legend channel में आपका स्वागत है। आज आपके सामने जो वीडियो पेश किया जा रहा है उसे देखकर सुनकर रफ़ी साहब के प्रति आपका प्यार और सम्मान और अधिक गहरा हो जाएगा। आपने धार्मिक और प्रेरक कथाओं में सुना होगा कि ईश्वरीय और दैवीय गुण वाले महापुरुष के रास्ते में आने वाली हर बाधा खुद ब खुद दूर होती चली जाती थी। इसी तरह का वाकया रफ़ी साहब के साथ हुआ, जिसका विस्तार से इस वीडियो में वर्णन किया जा रहा है, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही साथ एक अनुरोध यह है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। यह किस्सा है फिल्म दिल एक मंदिर के एक गीत की रिकॉर्डिंग का। वह गीत मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ पाकर अमर गीत बन गया। इसके संगीत निर्देशक थे शंकर जयकिशन। इस गीत को मुंबई के ताड़देव स्थित फेमस लैब में रिकॉर्ड किया जाना था। इस गीत की रिकॉर्डिंग के लिए फेमस लैब में डेट भी ले लिया गया था, लेकिन जिस दिन इस गीत को रिकॉर्ड किया जाना था उससे एक दिन पहले रफ़ी साहब को तेज बुखार हो गया। शरीर बुखार से तप रहा था, सिर दर्द और बदन दर्द भी था, लेकिन रफ़ी साहब अपने वायदे के पक्के थे, इसलिए रिकॉर्डिंग टालने का तो कोई सवाल ही नहीं था, क्योंकि उन्हें यह पता था कि रिकॉर्डिंग टालने पर संगीतकार को नुकसान हो जाएगा, जो कि वह कभी होने नहीं देना चाहते थे। वह दूसरे दिन रिकॉर्डिंग के तय समय से पहले स्टूडियो के लिए घर से रवाना हो गए, लेकिन संगीतकार के सामने उसी दिन एक भारी दिक्कत आ गई। रफ़ी साहब के कारण नहीं, बल्कि फेमस स्टूडियो में काम करने वाले कर्मचारियों और म्यूजिशियंस के कारण, क्योंकि वहाँ के कर्मचारियों और म्यूजिशियनों ने अपनी मांग को लेकर हड़ताल कर दी थी। शंकर जयकिशन जी परेशान थे और कर्मचारियों को मनाने की हर संभव कोशिश कर रहे थे ताकि किसी तरह से गाने की रिकॉर्डिंग हो जाए, लेकिन कर्मचारी टस से मस नहीं हो रहे थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि करें तो क्या करें। अंत में शंकर जयकिशन जी को एक उपाय नज़र आया कि रफ़ी साहब को कहा जाए कि आप आज नहीं आए, बाद में रिकॉर्डिंग कर लेंगे। इसलिए उन्होंने रफ़ी साहब के घर पर यही कहने के लिए फ़ोन किया।
लेकिन वहाँ से पता चला कि रफ़ी साहब तो घर से निकल चुके हैं। यह सुनकर शंकर जयकिशन साहब को पसीना आ गया, क्योंकि उन दिनों मोबाइल तो था नहीं कि कभी भी किसी को कहीं भी फ़ोन कर लें। उन्हें यह डर था कि रफ़ी साहब अगर यहाँ पहुँच गए तो यहाँ की स्थिति को देखकर उन्हें ख़राब महसूस होगा। वह कर्मचारियों को समझाने लगे कि रफ़ी साहब आ रहे हैं और आप लोग कम से कम इस गाने को रिकॉर्ड करवा दें, लेकिन कर्मचारी मान नहीं रहे थे। इसी बीच रफ़ी साहब की गाड़ी स्टूडियो में आकर रुकी और रफ़ी साहब गाड़ी से उतरकर अपने सेक्रेटरी जहीर बारी के साथ रिकॉर्डिंग रूम की तरफ चल पड़े। रफ़ी साहब स्टूडियो की हालात और कर्मचारियों की हड़ताल से बेखबर थे। शंकर जयकिशन ने जब रफ़ी साहब को देखा तो उन्हें अंदाज़ा हो गया कि उनकी तबीयत आज ज़रा ठीक नहीं है। उनके मन में एक विचार आया कि रफ़ी साहब को स्टूडियो के कर्मचारियों की हड़ताल की बात बताए बगैर रफ़ी साहब को कैसे रिकॉर्डिंग को दूसरे दिन करने के लिए राज़ी किया जाए। शंकर जयकिशन साहब ने रफ़ी साहब से कहा, रफ़ी साहब आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, ऐसा करते हैं कि रिकॉर्डिंग किसी और दिन कर लेंगे, आप आज आराम कर लें, कहीं तबीयत और नहीं बिगड़ जाए, रिकॉर्डिंग तो होती रहेगी, यह कोई भागा थोड़ी जा रहा है। रफ़ी साहब ने शंकर जयकिशन साहब से कहा, आप कैसी बातें करते हैं, जब गाने की रिकॉर्डिंग की डेट दी है तो इसे आगे के लिए क्यों टालें, अब आ गए हैं तो गाने की रिकॉर्डिंग कर ही लेते हैं। जब शंकर जयकिशन साहब की रफ़ी साहब से बात हो रही थी, उसी दौरान कर्मचारियों में यह बात फैल गई कि रफ़ी साहब बुखार में भी रिकॉर्डिंग के लिए पहुंच गए हैं और वह आज ही रिकॉर्डिंग करने को कह रहे हैं। उधर शंकर जयकिशन साहब रफ़ी साहब को घर जाकर आराम करने के लिए मना रहे थे और रफ़ी साहब आज ही रिकॉर्डिंग करने की बात कर रहे थे। उतने में ही वहाँ सारे म्यूजिशियंस और टेक्नीशियंस आ गए और साजो सामान और मशीन आदि ठीक करने लगे। म्यूजिशियंस ने कहा कि रफ़ी साहब जब बुखार में भी आज रिकॉर्डिंग करने को कह रहे हैं तो इसे बाद के लिए क्यों टालें, चलिए रिकॉर्डिंग शुरू करते हैं। शंकर जयकिशन साहब को तो बिना मांगे मुराद मिल गई। उन्हें विश्वास ही नहीं हो रहा था कि जो म्यूजिशियन और कर्मचारी किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थे और वे अपनी मांग पर अड़े थे, वे बिना किसी के समझाए कैसे मान गए। शंकर जयकिशन को अंदाज़ा हो गया था कि रफ़ी साहब क्या थे और लोगों के मन में उनके लिए कितना सम्मान और कितनी इज्जत थी। खैर, रिकॉर्डिंग हुई और बुखार से तपते हुए रफ़ी साहब ने जिस गीत को जिस शिद्दत के साथ गाया वह गीत अमर गीत बन गया और बरसों बाद आज भी आप जब इस गीत को सुनेंगे तो बार-बार सुनने का मन करेगा।
जाके न आए जो दिन,
दिल एक मंदिर फिल्म का यह गीत था।
याद न जाए bite dinon ki.
सन उन्नीस सौ तिरसठ में रिलीज हुई इस फिल्म में पर्दे पर इस गीत को फिल्माया गया था राजेंद्र कुमार और मीना कुमारी पर। इस गीत को लिखा था शैलेंद्र ने। इस फिल्म में मोहम्मद रफ़ी के गाए और भी गीत थे। इस फिल्म में कौन सा गीत आपको सबसे अच्छा लगता है यह कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। साथ ही फिल्म दिल एक मंदिर के गीतों से जुड़ी हुई कोई जानकारी आपके पास हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि अन्य लोगों को भी लाभ हो सके। यह वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में हम किसी और गीत या किसी अन्य फिल्मी हस्ती से जुड़ी हुई जानकारी लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।